दोस्तो दुनिया के नमबर वन इोट्रेशन कंपनी की बात की जाए तो सबसे पहले जिस कंपनी का नाम आता है वोड़ है हरवल लाइफ और दौस्तो आपको बता दे हरवल लाइफ की स्थापना उनिस सौसी में हुई और दोस्तो इस कमपनी के संस्था पर मार्क हीूज हैं दोस्तो ऐसा कोई राज नहीं जां हरवल लाइफ का नाम नहीं और ऐसा कोई देश नहीं जां हरवल लाइफ कमपनी का डिमांड नहीं दोस्तो इस कमपनी की इतनी डिमांड इसलिए है कि इनका पहला उदेश ही है लोग को नियंतित करने में और अगर कोई व्यक्ति जादा दुबला पतला हो उनको अच्छी सेहत देने में और उनका वजन बढ़ाने में सहायता करता है यह सिस्टम और दोस्तों हरवल लाइफ के संस्थापत मार्क ह्यूज इतनी बड़ी कमपनी कैसे सुरू की और कब दोस्तों ये उन दिनों की बात है जब नियू यर पार्टी होती है इहां दोस्तों एक जनवरी 1956 में मिस्टर मार्क ह्यूज का जन्म हुआ और इनके पिता का नाम मिस्टर जैक ने रेनार्ड और इनके माता का नाम जो एन ह्यूज और मार्क ह्यूज और रेड़ी भाई थे अच्छे से इनकी लाइफ चल रही थी और कहते हैं ना किसी इंसान के जीवन में खुशी जादा देर नहीं टिकती और वैसे ही इस्टर मार्क ह्यूज के जीवन में भी खुशी जाद प्ता देर नहीं रही और मार्क हुज जब 14 साल के थे तभी उनके माता-पिता का डिवास हो गया और उनका लाइफ बैक कंडिशन में चला गया उनका स्कूल छुट गया मार्क हुज और उनकी मां की उच्छ के नन्या ला गए और मार्क हुज अपने नानी घर में बड़ा होन नहीं वैसे ही हिस्टर मार्क हुज की मा अपनी भारी वजन से और अपनी मोटापा के वज़स से बहुत चिंतित रहती थी और उनकी अपनी वजन घटाने के लिए बहुत सारी दवाई भी खाए थी और इसी भारी वजन के तनाव से और दवाई के साइड इफेक्ट से उनक कि मार्क यूजे ने कसंघा ली कि मैं ऐसी कंपनी का निर्मान करूंगा कि मैं ऐसा सिस्टम का निर्मान करूंगा कि मेरी माध्ल मुटापा से मर गई लेकिन इस पूरी दुनिया में किसी भी इनसान को मुटापा से मरने नहीं दूंगा फिर 1974 में एक कमपणी जो की सिफोर लेवर्टी कमपणी जिनका मिसन था वेट लॉस करने का उसी कमपणी में मार्क यूज ने जॉइनिंग किया और उन्होंने टॉप हंड्रेड एसोस्येट में से एक बना एकिन 1989 में ये कमपणी बंद हो गया फिर मार्क यूज ने फिर एक कमपणी को जॉइन्ट किया इनका भी सेम निशन था वेट लोस करवाना फिर से ये भी कमपणी बंद हो गया फिर मार्क यूज के जीवन में एक मौका आया उन्होंने डिसीजन लिया अब अपना खुद का कंपणी खोलूंगा जिसका नाम होगा हरवल लाइफ इंटरनेशनल और उन्होंने उनीस सौसी में हरवल लाइफ कंपणी का स्थापना कर दिया और इस कंपणी को आगे बढ़ाने के लिए वो रात दीने कर दिये थे और अपना सारा समय उर्जा मेहनत लगा दिया इस कंपणी को नंबर वन बनाने में और इनका मेहनत उर्जा और समय वैर्थ नहीं गया दोस्तों वह कहते हैं ना सम या अपने दुबले पतले सरीर से परेशान ये सारी समस्यां का समाधान है हमारे फिटकोच के पास दोस्तों फिटकोच सरका कॉंटेक्ट नमबर डिस्क्रिशन में दे दिया हूँ आप खुबसूरत दिख सकते हो आपकी जिन्दगी बदल सकती है मात्र एक कॉल से सोहे दोस् समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिं जैभारत